इधर लक्षद्वीप में नौसेना का नया बेस बनकर तैयार है, जिसका उद्घाटन आज रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह करेंगे।
हिंद महासागर में भारत लगातार अपनी स्थिति मजबूत कर रहा है।
कहते हैं कि इंडियन नेवी ने जो Maldives के आसपास बेस बनाया है वो इंडिया का स्टेप्ड अप प्रेजेंस है in the Indian Ocean region. Bharat चाहता है कि भारत का एक एनहांस्ड प्रेजेंस, एक बहुत बढ़ के प्रेजेंस हो इंडियन ओशन। वो भाई जो भारत बना रहा है बेस, वो किसी और देश में थोड़ा ना बना रहा है, अपने देश में बना रहा है। अब चाइना को इससे भी प्रॉब्लम है कि भारत, भारत के अंदर नेवल बेस क्यों बना रहा है। आप समझो, भारत जो है भारत के अंदर नेवल बेस क्यों बना रहा है, वहां पे चीनी मीनी चाऊ चाऊ को अंग विशेष में खुजली हो रही है।
बताना चाहूँगा, Maldives और इंडिया के दरमियान एक कॉन्फ्लिक्ट चला था और उस कॉन्फ्लिक्ट के नुकसान इतना Maldives को उठाना पड़ा कि आज Maldives बैंकरप्ट हो गया। अ, आपको पता है कि narendra modi के बारे में उन्होंने उल्टा बोला था, तो उन्होंने लोगों ने क्या किया, इंडियन लोगों ने Maldives के साथ सफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए लोगों ने।
दिन पहले भी हमने बात की थी कि इंडिया जो नई नेवल बेस लक्षद्वीप में जो बनाने जा रहा है, इतना जल्दी सारा कुछ क्या हो रहा है? क्या ये होथीज की मिलिटेंसी को डील करना है, चाइनीज एक्सपेंशनिज्म को डील करना है, क्या सोमाली पायरेट्स के लिए है, क्या अमेरिका को दिखाना है कि भाई हम आपके बड़े ट्रस्टेड पार्टनर हैं, क्या India as a net security provider अपने स्ट्रेटेजिक एसेट्स को एक्सपेंड कर रहा है?
इसी कवायद में लक्षद्वीप के मिनिकॉय आइलैंड में रिकॉर्ड समय में एक नया नेवल बेस तैयार किया गया है, जिसका नाम आईएनएस जटायु रखा गया है।
ये बात जो है, ये चाइना का जो रिसर्च शिप है, जब से Maldives में गया है तब से Maldives में दोस्तों एक और हरारत आ गई है और एक साइन करा है। अ, जैसा मैंने कल भी आपको बताया था कि, अ, चाइना और Maldives ने एक डिफेंस का पैक्ट साइन करा है कि चाइना ने बोला है कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको डिफेंस का सामान देंगे, डिफेंस का आपका प्रोफाइल बढ़ाएंगे, और Maldives को ऐसी बात करिए। मैं तो सिर्फ Maldives वालों को एक ही बात कहता हूं कि चाइना का मुफ्त का चूरन खाने के बाद पाकिस्तान का क्या हाल हुआ आपको पता है, श्रीलंका का क्या हाल हुआ है आपको पता है, और 20-25 अफ्रीकन देशों का क्या हाल हुआ यह बात आपको पता है। You know that, you know that absolutely well. China का जिसने चूरन खाया, चाइना की जिसने चटनी चाटी, उसका क्या हाल होता है एवरीबॉडी नोज। वही हाल Maldives का हो रहा है। अच्छा, Maldives में भी दोस्तों पॉलिटिक्स ये चल रही है कि Maldives में दो मेन ऑपोजिशन पार्टी हैं, एक तो है द डेमोक्रेट्स और एक है मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी। मैं फिर से बताता हूं, एक है द डेमोक्रेट्स एक पार्टी है और मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी दूसरी पार्टी है, और दोनों ने यह प्रण ले लिया है, ये अपने आप से वादा कर लिया है कि मुइजू को टपकाना है। अब ये मुइजू को टपकाने के लिए लगे हुए हैं। बीच में चाइना ने पैसे वैसे खिलाए, मामला थोड़ा सा शांत करा वहां पे, लेकिन मामला फिर उभरेगा। और मैं आपको आज बता रहा हूं, आज 2024 है, 2026 दिसंबर से पहले पहले मोइजू निपट जाएगा। When I से निपट जाएगा, गलत मत समझना, पावर से निपट जाएगा। ठीक है, मैं तो कुछ बोलता हूं, लोग अलग ही उसका मतलब निकाल लेते हैं, I don't mean that. मेरा ये कहने का मतलब है कि मोइजू जो है पावर से हट जाएगा 2026 दिसंबर 31 से पहले पहले। ठीक है, ये जाएगा, ये ये ज्यादा देर नहीं टिक पाएगा वहां पे, मुश्किल से दो ढाई साल का इसका और टेन्योर है। अच्छा जी, वहां पे दोस्तों फिर मुइजू ने बकवास कर ली। मुइजू बार बार अपने चाइनीज मालिकों को यह समझा रहा है कि मैं तुमसे बड़ा लॉयल हूं, जिसको कहते हैं ना शाह से ज्यादा शाह के वफादार। यह चक्कर हो रहा है मुइजू के साथ, शाह से ज्यादा शाह के वफादार। अब देखो जी, मोहम्मद मुइजू ने बोला है कि no Indian military personnel including those in civilian in clothing will be present after tenth of May. ये क्या कहने की जरूरत है? एक बार देखो ना, ये बार बार अपने चाइनीज मालिकों के सामने भौंक रहा है और दुम हिला रहा है। और मुइजू का एक ही मैटर है कि किसी तरीके से मैं अपने चाइनीज मालिकों को खुश कर दूं। अब चाइनीज मालिक तो इसके खुश हो नहीं रहे इससे, क्योंकि ये जो इसने बोला था कि मैं इंडियंस को हटा दूंगा, इसने वो इसने प्रॉमिस करा था चाइना से और इसने चूरन चाट लिया, इसने चाइनीज चटनी चाट ली, यानी कि खजूर इसने जेब में डाल दिया। और इसने क्या वादा करा था, आप चिंता मत करो, जब मैं बनूंगा प्रेसिडेंट मैं इंडियंस को धक्के मार के निकाल दूंगा। उसने बोला वाह वाह मुइजू बेटा, तू ही अपनी डालेंगे, तू जा। तो मुइजू ने बोला ठीक है, अगर मैं चाइना की डालेंगे। मुइजू आया घोड़े पे बैठ के जिहाद का नारा लगाते हुए। यहां पे बाकी जो ऑपोजिशन पार्टीज वाले हैं उन्होंने बोला तू पागल वागल है क्या, तू पागल है, एक बात बता, जब तुझे इमरजेंसी होती है, जब Maldives में इमरजेंसी होती है, कौन आता है सबसे पहले? इंडिया। जब हमारे पास पानी नहीं था पीने को, किसने पानी भेजा? इंडिया। जब हमारे पास खाना नहीं था खाने को, किसने खाना भेजा? इंडिया। जब हम कोविड से मार खा रहे थे तो किसने वैक्सीन भेजी? इंडिया। जब हमारे पास पैसे नहीं थे तो किसने पैसे भेजे? इंडिया। आज की तारीख में तू कह रहा है इंडिया को निकाल दे। ये Maldives के ऑपोजिशन पार्टी वालों ने इससे पूछा, तो ये वापस गया चाइना। जब ये वापस गया चाइना, इसने अपने मालिकों से बोला, मालिक ने बोला कि ठीक है, पहले बात करने से पहले भौंक और पूछ ला।
इंडिया जो नई NAVE BASE Lakshadweep में जो बनाने जा रहा है, इतना जल्दी सारा कुछ क्या हो रहा है? क्या ये होथीज की मिलिटेंसी को डील करना है, चाइनीज एक्सपेंशनिज्म को डील करना है, क्या सोमाली पायरेट्स के लिए है, क्या अमेरिका को दिखाना है कि भाई हम आपके बड़े ट्रस्टेड पार्टनर हैं, क्या India as a net security provider अपने स्ट्रेटेजिक एसेट्स को एक्सपेंड कर रहा है, ये क्या है? और क्या प्राइम मिनिस्टर modi के इलेक्शन से पहले पहले ये बताना है कि हम बहुत बड़ी मिलिट्री की ताकत हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, बड़ा पैसा लगा रहे हैं? Is this what they are doing?
ये ज़ाहिर बात है कि इम्पोर्टेंट लंबी चौड़ी डिस्कशन है और इसको ऐसे नहीं देखा जा सकता। मैं ज़ाती तौर पे अगर आप इनको देखें, पढ़ें, समझें तो मुझे याद है कि 2009 के अंदर अमरीकी एक, मैं जब पढ़ रहा था, इसकी रिसर्च कर रहा था, 2009 के अंदर अमरीकी डिफेंस सेक्रेटरी हुआ करते थे रॉबर्ट गेट्स, ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन बनती है और उन्होंने एक दफ़ा कहा था कि शंग्रीला ला डायलॉग में कहा था कि इंडिया जो है is a net security provider in the Indian Ocean region. फिर डॉक्टर मनमोहन सिंह जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी कह चुके हैं और कि you know एक वक्त वो जो इंडियन नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी की बुनियाद रख रहे थे कि इंडिया जो है वो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है इमीडिएट रीजन में एंड बियॉन्ड। और ये इंडिया ने अपनी जो ऑफिशियली जो अपनी मैरीटाइम सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी है वो 2015 में लेके आया, जिसमें उन्होंने कहा जी कि this is for the immediate region and beyond. बहुत सारे जो स्कॉलर्स हैं, लोग हैं, जब इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं तो उनको समझ नहीं आती कि basically what India wants to do. ठीक है जी। और क्या ये इंडिया की कंपल्शन है कि उसको as a net security provider या अपने स्ट्रेटेजिक एसेट्स को बढ़ाना है? क्या एज एन अपॉर्चुनिटी इसको इस्तेमाल कर रहा है? ठीक है जी। अमेरिकन्स क्या समझते हैं बेसिकली जब वो इंडिया की तरफ देखते हैं, when the Americans look at India they look at three things, its geography, its capacity and the technology. Geography का कोई मुकाबला नहीं कर सकता बिकॉज इंडिया के पास जियोग्राफी तो है, कैपेसिटी भी इंडिया के पास है, and technology is a joint project. ठीक है जी। सो जियोग्राफी जो है वो फेवर करती है इंडिया को इस खित्ते के अंदर और इंडियन ओशन के अंदर, और ये अपना जितना भी जो उसका critical sea lines of communication है उसको सबको मॉनिटर कर सकता है, देख सकता है अपना। क्यों कि चाइना भी डिपेंडेंट है इस खित्ते के ऊपर रॉ मटेरियल्स के लिए एंड एनर्जी के लिए, एंड इंडिया भी डिपेंडेंट है। और लार्जली मैं what I find out as a student of politics, जब मैं इन चीज़ों को समझने की कोशिश करता हूँ तो मुझे तो ऐसा लगता है कि जस्ट ये एक तो अपनी जो रॉ मटेरियल्स एनर्जी की सप्लाई लाइंस को देखना है, थर्ड अमेरिका और वेस्टर्न वर्ल्ड को दिखाना that we are एक we are your partner which do have the capacity, which do have the ambitions and which can do something. ठीक है जी। और दूसरा ये है कि ये चीज़ें मुझे लगता है कि एडवांटेजेस पोजीशन में, और और अमेरिका जो टेक्नोलॉजी माजी में चाइना को देना चाहता था या जो शेयर करना चाहता था, तो वो अब अब वो जिसे वो कहते हैं ना कि एक टर्म बोलते हैं कि डी रिस्किंग, उसके तहत अब वो इंडियंस को हर चीज़ जो है वो दी जा रही है। सो इंडिया जो है वो कॉन्टीन्यूसली अपनी वो जो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का वो जो राग है, ठीक है जी, वो मुसलसल लेके चल रहा है। और इसको इसकी जब जब जिसे कहते हैं ना टर्म नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बोलना तो ठीक है, अमेरिकन ने भी कह दिया, इन्होंने भी कह दिया, सबने कह दिया, ठीक है जी, लेकिन आ, क्या वाकई नेट सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकता है? ये जो कॉन्सेप्ट है नेट सिक्योरिटी के प्रोवाइड करने का, ठीक है जी, क्या सिर्फ इंडिया का नेशनल इंटरेस्ट को प्रोवाइड को प्रोटेक्ट करना है? ये जो लक्षद्वीप में जो जो बन रही है NAVE BASE, ठीक है जी, आ, क्या ये इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट के लिए या बाकी मुल्कों के नेशनल इंटरेस्ट के लिए? क्या दूसरे मुल्कों के लिए है या एक ग्लोबल सिक्योरिटी है? सो, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो टर्म नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है, इसका ताल्लुक जो है वो ज़ाहिर बात है म्यूचुअल सिक्योरिटी से है। म्यूचुअल सिक्योरिटी मींस दैट जिसे कह लें कि this is for all, so common security interest जितने भी हैं उनको एड्रेस करना है, जिसे वो आप कह सकते हैं कि ये जो पायरेसी और बाकी चीज़ें तो हैं, लेकिन एक तो वो अपनी कैपेसिटी बिल्ड करना चाहते हैं, वो अपनी मिलिट्री डिप्लोमेसी को इन्हेंस करना चाहते हैं, वो मिलिट्री असिस्टेंस देना चाहते हैं। और असल में जो जो जहाँ से चीज़ें ख़राब होती हैं, जब आप अपनी नेवी को अपने जो एरिया ऑफ ऑपरेशन है उससे बाहर निकालेंगे।